सफ़ा लोग सोने से पहले क्या करते हैं? आईए आज हम बात करने वाले हैं कि सफ़ा लोग कैसे और क्या करते हैं? सफ़ा लोग रात में सोने से पहले दिमाग को क्लियर कर लेते हैं इस तरह वे सांती से नीद ले पाते हैं जातातर वह दिन भर के अधूरे कामों की लिश्ट बनाते हैं और अगले दिन की पूरी प्लैनिंग करते हैं इससे पूरी रात उनके दिमाग में किसी तरह के विचार नहीं आते और वह अच्छी नीद ले पाते हैं दूसरा है बेंजामिनन फ्रैंकलिन रात को सोने से पहले कुछ से यह प्रस्न करते थे कि मैंने पूरे दिन में आज कौन कौन से अच्छे काम की हैं अगर आप पूरे दोर से गुजर रहे हैं तो यह तरीका बहुत काम आएगा कुछ पल के लिए ऐसा सोचना आपको शाकरात मक्ता से भर देगा यकीन मानिए अगले दिन के लिए आप अपने काम के लिए मोटिवेट फील करेंगे सफल लोग रात को सोने से पहले निगेटिव बातों के बारे में कभी नहीं सोचते क्योंकि वह जानते हैं इससे तनाओ बढ़ेगा जिसका सीधा असर नींद और काम दोनों पर पढ़ेगा दुनिया के सबसे अमीर वेक्ती बिलगेट सोने से पहले आदा घंटा कोई न कोई किताब जरूर पढ़ते हैं वो किताब पढ़ना कभी नहीं भूलते हैं बाराक अबामा पूरवराश्टपती अमेरिका के हर रोज रात को किताबे पढ़ते हैं और कुछ लिखते भी हैं यह किताबे धार में एक बिजनेस मोटिवेशन से सम्मंदित भी हो सकती हैं कई सफल वैक्ती रात को सोने से पहले डायरी लिखते हैं वो अपने अच्छे विचारों और पुरे दिन में क्या क्या किया और क्या अच्छा किया क्या गलत किया है सब के बारे में इस डायरी में लिखते थे आपको भी यह काम रात को सोते समय जरूर करना चाहिए झाल